मुझे भागीदार बनने का मौका मिला इसके लिए मैं बहुत-बहुत सभागेशा लिए अपने आपको मानता हूँ बाबा साब अम्बेड कर उन्होंने अपने जीवन में सबसे ज़्यादा महत्व शिक्षा को दिया था वो एक बहुत बहुत गरीब परिवार से आते थे उनके घर में खाने को भी कुछ नहीं था और उन दिनों में छुआ छूत भी बहुत ज़्यादा थी वो जब स्कूल जाते थे थे उनको क्लास के बाहर बिठा देते थे ऐसे परिवार से और ऐसे गाओं से निकल के उन्होंने एक पिएचडी की डिग्री करी अमरीका से और एक पिएचडी की डिग्री करी लंडन से दो-दो PhD की डिग्री उस जमाने में करी थी और वो हमारे देश के आजाद भारत के कानून मंत्री बने और उन्होंने हमारे देश का समविधान लिखा आज भारत के समविधान को पूरी दुनिया मानती है तो उन्होंने अपनी जिंदगी में सबसे ज़्यादा महत्व शिक्षा को दिया था कि कुछ भी करो एक टाइम रोटी कम खालो लेकिन अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा देनी है आज तक कितनी सरकारें आई हमारे देश के अंदर हमारी तो नई नई पार्टी अभी अभी आई है हमारे पहले कितनी सरकारें आई किसी सरकार ने आपके बच्चों को अच्छी शिक्षा देने का काम नहीं किया किसी सरकार ने स्कूल बनाने का काम नहीं किया नाम के वास्ते सरकारी स्कूल बना दिये इतना बुरा हाल है सरकारी स्कूलों का, एक गरीब आदमी को, ऐसी समाज के लोगों को, दलित समाज के लोगों को, अपनी मजबूरी में अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में भेजना पड़ता है, क्योंकि पैसे नहीं हैं, घर में पैसे नहीं हैं, इसलिए बच्चों को सर सरकारी स्कूल में भेजना पड़ता है दिल्ली के अंदर हमने सारे सरकारी स्कूल शानदार बना दिये प्राइवेट स्कूलों से भी अच्छे कर दिये अब दिल्ली के हमारे सरकारी स्कूलों के बच्चे डॉक्टर बन रहे हैं इंजीनियर बन रहे हैं वकील बन रहे हैं सरक सरकारी स्कूलों के दलितों के बच्चे इसी समाज के बच्चे उनको कई कई लाख रुपय महीने की तंखा मिलनी चालू हो गई है। कि मान साब ने भी भगवंत मान साब ने भी पंजाब के अंदर सरकारी स्कूलों का काया कल्प करने का काम शुरू कर दिया है पंजाब थोड़ा बड़ा राज्जे है थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन मुझे लगता है अगले पान साल के अंदर हम पंजाब के सारे सरकारी स्कूलों का काया कल्प कर देंगे आज मैं बड़े विश्वास के साथ कह सकता हूँ आपके सबके बच्चों को अच्छी शिक्षा देने की जिम्मेदारी हमारी है आपके सबके बच्चों को अच्छा रोजगार देने की जिम्मेदारी हमारी है ये बात में अभी तो कोई चुनाव नहीं है कुछ नहीं है आपके बीच में आके कह रहा हूँ क्योंकि हमारी पार्टी आम लोगों की पार्टी है हम आम लोग हैं आम जंता से निकल की आए हैं आम आदमी का दर्द समझते हैं हमें राजनीती करनी नहीं आती हमें गंदी पॉलिटिक्स करनी भरष्टाचार करना नहीं आता दिल्ली के अंदर जैसे हमने सारे सरकारी स्कूल पांच साल में शांदार बना दिये पंजाब के अंदर भी अगले पांच साल के अंदर सारे सरकारी स्कूल शांदार बनाएंगे आपके एक एक बच्चे को अच्छी शिक्षा दिलवाएंगे ऐसे ही सरकारी अस्पताल है सरकारी अस्पतालों का बहुत बुरा हाल है बिमार हो जाये तो कौन जाता है सरकारी अस्पताल में गरीब आदमी जाता है गरीब आदमी के पास पैसे नहीं है वो प्राइवेट अस्पताल में इलाज नहीं करा सकता वो प्राइवेट बड़े बड़े अस्पितालों में पैसा नहीं खर्च कर सकता बहुत महंगा हो गया इलाज इसलिए बिचारा गरीब आदमी सरकारी अस्पिताल में जाता है सरकारी अस्पितालों की बिल्डिंग टूटी पड़ी है मशीने काम नहीं करती दौईयां नहीं मिलती टेस्ट नहीं होते डॉक्टर नहीं आते दिल्ली के सारे सरकारी अस्पितालों को शांदार बना दिया दिल्ली के सारे सरकारी अस्पिताल एर कंडिशन बना दिये सरकारी अस्पिताल बड़े बड़े प्राइवेट एस्पितालों से ज़्स हैं सारी दवाईया मुफ्त मिलती है सारे टेस्ट मुफ्त होते है सारी मशीने काम करती है डॉक्टर टाइम पे आते हैं इलाज अच्छा होता है पंजाब के सरकारी एस्पितालों को भी ठीक करने का काम मान साब ने चालू कर दिया है मान साब 24 घंटे रात दिन मेहनत कर रहा है मैं जानता हूँ और हमारे जो सेहत मंत्री हैं डॉक्टर बलबीर वो भी 24 घंटे इसमें लगे हुए है दिली में हमने गली गली में महला क्लिनिक खोले छोटे छोटे महला क्लिनिक आपको खासी, बुखार, जुकाम छोटी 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 बिमारिया हो आप महला क्लिनिक में अपने गाओं में, अपने पिंड में अपनी महले में जाके वहां से इलाज करा सकते हैं वहां सारी दवाईया मुफ्त होती हैं जारा इलाज मुफ्त होता है मैंने 5 साल में पंजाब में मान साव ने एक साल में 1.500 मोहला क्लिनी कोल दिया तो जो काम हम आपने दिली में किया उससे 10 गुना स्पीट आहिए अब पंजाब के अंदर हो रहा है अब हर पिंड के अंदर महला क्लिनिक खोलेंगे गली-गली महले-महले के अंदर महला क्लिनिक खोलेंगे आपको और आपके पूरे परिवार का इलाज बिलकुल मुफ्त होगा आपको चिंता करने की जुरूरत नहीं है पंजाब में आप लोगों ने एक इमानदार सरकार बनाई है उपर वाले की कृपा से यही एक मौका है जब हम सब मिलके एक रंगला पंजाब बना सकते हैं इमानदार सरकार है हम पैसे चोरी नहीं करते पैसे डाका नहीं डालते जितना पैसा टैक्स में आता है सारा पैसा आपके उपर खर्च करते हैं यही मौका है तीन करोड पंजाबी मिलके पंजाब सरकार के साथ इस बार हम सारे मिलके एक रंगला पंजाब बना सकते हैं पिछले कुछ दिनों में आपने देखा किस तरह से कुछ लोगों ने पंजाब का माहौल खराब करने की कोशिश की हमें किसी हालत में माहौल खराब नहीं होने देना हमें पंजाब में शान्ती और कानून विवस्था बना के रखनी है कई बार कठोर निरने लेने पड़ते हैं लेकिन आम आदमी पार्टी के हमारी पंजाब सरकार भगवंत मान जी के नित्रतों में अगर हमें कठोर निरने लेने पड़ेंगे हम कठोर निरने लेने से भी पीछे नहीं अटेंगे पिछले कुछ दिनों के अंदर जिस तरह से पंजाब के अंदर शान्ती विवस्था बनाए रखने के लिए मान साहब ने कठोर निरने लिए लेकिन बिना एक भी गोली चले बिना कोई भी खून भहे पूरे पंजाब के अंदर आज शांती विवस्था बरकरार है और जो गलत काम करने की कोशिश कर रहे थे माहौल खराब करने की कोशिश कर रहे थे वो लोग आज दुम दबा के भाग रहे हैं तो किसी जो भी शांती खराब करने की कोशिश करेगा उसे बक्षा नहीं जाएगा आज पंजाब के अंदर जो नशा बेचने वाले हैं वो भी दुम दबा के भाग रहे हैं मैं यह नहीं कहूंगा कि सारा नशा खतम हो गया अभी भी इदर उदर काफी लोग हैं इनको भी पकड़ के जेल में डालना है जितने नशा बेचने वाले हैं तो मैं कानून विवस्था के अंदर भी जितना सुधार हुआ है जब पंजाब में हमारी सरकार बनी हम देखते थे बड़े बड़े गैंग्स्टर बड़े बड़े अपराधी कोई इसनेता का है कोई उस पार्टी का है कोई उसके साथ उसका संबंद है वो उसका माई बाप है वो उसका गौड फादर है सबकी कहीना सारे गैंग्स्टर सारे बड़े बड़े अपराधीयों की कहीना कई सेटिंग थी इसलिए किसी को पकड़ा नहीं चाहता था आम आदमी पार्टी की किसी के साथ सेटिंग नहीं है इसलिए एक एक करके एक एक करके पिछले एक साल के अंदर जितने गैंग्स्टर और जितने अपराधी पकड़ पकड़ के जेल में डाले है दीरे दीरे आपको पता लगने लगा है कि पंजाब के अंदर कैसे शांती विवस्था आने लगी है कानून विवस्था आने लगी है हमें बच्चों के लिए नौकरियां देनी हैं बच्चों को हमें बच्चों के हाथ में कम्प्यूटर देनी है हमें बच्चों के हाथ में नशा नहीं देना हमें बच्चों के हाथ में बंदूखने देनी पंजाब के लोग इतने अच्छे हैं अभी मैं नांगल से आ रहा हूँ कितनी खुबसूरत जगे हैं नांगल इतनी खुबसूरत सतलुज नदी है सामने पहाड है इतनी खुबसुरत जगे भगवान ने बनाई है पंजाब इसको कुछ लोग जब माहौल खराब करने के कोशिश करते हैं उन्हें किसी भी हालत में माहौल खराब नहीं करने देंगे अभी पिछले दिनों 25,000 के करीब मान साथ 25,000 नौकरियां 26,797 सरकारी नौकरियां मान साथ ने दिये बच्चों को उसी तरह से पहले आप देखते थे हमारी सरकार के पहले टीचर पानी की टंकी पे चड़े हुए है डॉक्टर पानी की टंकी पे चड़े हुए है अब ऐसा कुछ भी सुनने को नहीं मिलता कि कोई पानी की टंकी पे चड़ा हुआ है सब को पक्का कर रहे हैं धीरे धीरे टाइम लगता है जब आप पक्का काम करो तो पक्का काम करने में टाइम लगता है लेकिन अब आपको कोई पानी की टंकी पे चड़ा हुआ नहीं मिलता तो पंजाब धीरे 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 पट्री पे आ रहा है आप सब लोगों ने बहुत दुआई दी हैं हम लोगों को आज गुरु महराज जी की भी दूआ लेने के लिए आशिरवाद लेने के लिए आया हैं बाबा जी का भी आशिरवाद लेने के लिए आया हैं मैं अपने आपको बहुत सो भागेशाली समझता हूँ आज यहां आने का मौका मिला जै गुरु देओ बूले इसोन रिपह शुगर विदास महराज की संगे सेन वेदने के किरपया पांच मिंट के लिए और बैठने की किरपालता करें बहुत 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 धन्यवाद श्रीमान अर्विंद केजरिवाल जी मुख्यमंत्री दिल्ली उन्होंने अपने विचार संगत के बीच में रखे और अब जो श्रीगुर विदास महराज की अमर्तवानी पर रिसर्च सेंटर बनने जा रहा है वो 25 क्रोड रुपे का चेक महराजी को बेट करें बोले इसो निर्पे शुगर विदास सत्गुर स्वामी सर्वंदास महराज की अमर्शी संत्रा मानन्द महराज की सत्गुर विदास शक्ती सत्गुर विदास शक्ती सत्गुर विदास शक्ती तो गुरु पहरी साथ संगती बहुत बहुत दानवाद CM Savda महराजी द्वारो सर्मांत किता जारे श्रीमान पगवान सेंग मांजी मुख मंत्री पंजाव महराजी पासो शीरवादा लेरे ने तो गुरुप यरी सासंगे जी उनादे नाले मुख मंत्री श्रीमान अर्विंद केजरीवाल जी महराजी पासो अपना मांसर मांस प्रापत करन श्रीमान रागव चड़ा दी महराजी पासो अपना मांसर मांस प्रापत करन मंतरी पंजाब सरकार श्रीमान लालचंद कटारू चक्त दी MLA साव करतारपरतो श्रीमान बलकार सिंग दी MLA जलंदर वेस्ट तो शीमान शीतलंग गुराल जी, मलेर अमन रोडा जी, डक्टर रम जोद जी, और जीवन जोद जी, मंत्री साव शीमान, कुल्वीर सिंग, कुल्दीव सिंग तारीवाल जी, ओई महाराजी पासो अपना मांसमान प्राफ्तकन संत महाराई, बलवीर संग जी, शिचेवाल, मेंबर पार्लिमेंट, महाराजी पासो शरोपा पेटकन तो गुरूपैरी साथ संग जी जिते आजे, पंजाव दे, MLA MP, शिरिमान, आजे दाजी MLA दिली, महाराजी पासो अपना मांसमान प्राफ्तकरन, तो गुरु पहरी साथ संगे जी आज मैं तेय दिल तो वर्शाशंदा भी तहनवाद करदा जलंदर डीसी साव श्रीमान जस्प्री सेंग दी जिनानिया बडमुलिया से वामा अश्रम प्रती हुंदियाने तो डी आई जी स्वेपन शर्मा दी माराजी पासो अपना मान समान प्राप्त करण SSP साव जलंदर डीहती श्रीमान स्वरंदीव सेंग दी इरपयावी और माराजी दे पासो अपना मान समान प्राप्त करण तो गुरु पहरी साथ संग दी मैं आज बहुत अभारी हैं समुच्चे MLA साथ बहुत बहुत धनवाद मुखमंतरी पंजाव शिमान पगवान सिंग बांग जिना ने गुरूर विदास महराजी दी पावन पवित्र बाणी नू अगे लेके चल दे गुरूर विदास महराजी दे रिसर्च सेंटर दी प्रमता किती है तो सारे शाषन परशाषन दा और MLA सवान मंतरी सहवान सारे सेवादा रांदा बहुत बहुत तनवाद के आज देराशरी एक्सोवाट संसरवन दा जी सचखंड बलाम विखे आज महराजी देया शीरवाद प्रापत किते ने तो गुरू पहरी साथ संगी सत्गुर स्वामी रंजन दाजी महराज गुरू जी बलो और मैं अपड़ें बलो आप सब संक्तान दा बहुत बहुत तनवाद करदा हूँ बलंद वाजवेचे कबर जेकारा लाइए जी बोले इसो नरपह शुगरविदास बोले इसो नरपह सत्गुर स्वामी सरवन दास महर बोले इसो जै मरशी संत्रमनंद महराज सरपेख पगवान की जै जै गुर्देव दन गुर्देव झाल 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 झाल